हे गुड मॉनिंग दोस्तों आप इस वीडियो कब देख रहे हैं मुझे नहीं पता लेकिन मैं इस वीडियो को सुबा में सूट कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको गुड मॉनिंग बर रहा हूँ लेकिन आप इस वीडियो कब देख रहे हैं साम देख रहे हैं मुझे नहीं पत लिगे दो तो मैं आपको आज Samsung Lexi A55 एक ऐसे ट्रिक बारे बताने हैं कि जिसे से आप अपने फोन में नोटिफिकेशन लाइट को इननेबल कर सकते हैं बहुत असाथ बिना कोई देकत को जैसे कि lähता है आपको कुछ मैसेज आये हुआ है लिए ध सब्कूरा के दाया और जाता है उझा को आपको ब्लिंग बारे आम सेयरी को दो हाकद है कि इसे आ होगे या कोई भी नॉच वालड डिस्पले हो, तो वहां पर आप कर सकते हैं, कैम करना है आपके फोन में अनेबल करने के लिए तो आप दिशाद बने रहे हैं तब तक आप जान जाएं कि क्या क्या करने है और कैसे आप अपने phone के अंदर notification light को enable कर सकते हैं जो भी notch वे डिस्प्ले है, या amoled display या Super Amoled display या full view display कुछ भी phone हो वहाँ पर बहुत यसानी से आप कर सकते हैं सबसे पहले आपको अपने internet connection को On कर लेना है चाहिए आपके पास Wi-Fi हो या data network हो या आपका mobile network हो, कुछ भी हो, यहाँ पर on कर लिजिए, on करने कवादे यहाँ पर आपको सबसे पहले play store पर जाना है, क्यों तो यहाँ पर play store भी एक app download करना है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप अपने phone में कर सकते हैं, क्यों तो यह बहुत newly app है, अच्छा app है, और बहुत अच अच्छे rate के साथ आता है, जैसे कि देख सकते हैं, 50K plus download से 3.6 का rating है, जो बहुत अच्छा indicate करता है, तो सबसे पहले इस app को install कर लिजे, install करें तो यहाँ पर आपको खुछ चार से, सारे चार रेमी का एप है, तो आपको download कर लेना है, उसको यहाँ पर आपको simply से click करना है, दोस्तों इसके आपको जाते ही, आपको कुछ permission भागा है, जैसे कि आपके phone में जाका जो भी आपको app permission उसको allow करना है, जैसे कि आप देख लिए screen पर उस तरह से आपको कुछ भी allow करते चला जाना है, और दोस्तों यहाँ पर जानने को दिया है, हाँ पर आपको बहुत सार कि आप किस की चीज पर notification light को दिखाना जाते हैं, आपके phone के साइट में notification light दिखना सूरू होगा, तो यहाँ पर आप जिस जिस आप पर लगाना जाते हैं, तो यहाँ आप आप सिंपली टैप किजिए और enable करते चाहिए, इस जिस जिस आप पर वहाँ आपको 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 notification है, दोस्तों मैं कहूँगा कि आपके पर जो भी important हो कि notification आना उससे गोड़ा लिए, और यहाँ पर एक बात और कि आप खुद से जाकर change कर सकते हैं, जैसा आपका app है, उस तरह से color भी लगा सकते हैं, इसका कौन सा message आया है, आप असानी चेकर करें, तो यहाँ पर माल पहले salt ready है, वो दिखाएगा, उसका नीचे में साइट में active option मिलता है, वहाँ आप देखेंगे, आपको बहुत जो आपने enable किया, वहाँ आप देखेंगे, और वहाँ पर simply tap करके, click करके वहाँ आप उसका color change कर सकते हैं, जैसे का rate color का आप है, तो rate color का YouTube rate color का आप है, तो rate color क WhatsApp green है, तो green color का, डाल सकते हैं, जैसे की notification light में आपको आएगा, तो दिखेगा, उसका यहाँ आपको setting उपर जाना, tree dot के उपर setting पर click करना है, यहाँ आप आप चाहते हैं कि कितने second आपको light blink होती है, यहाँ पर मैंने 10 second कर दिया है, उसका यहाँ आपको कितने internal के बाद हो, त कब तक चलना चाहिए, लगभग, 30 मिरट तक मेरे अंदुसा से ठीक है, सफिसेंट है, और उसको चले आना है, और जब भी आपके मैंसे कोई phone आता है, notification आता है, तो अहाँ पर आपका बंद display में notification, so करना सूरू जागा, red का लगा, blue का लगा, जैसा यहाँ आपनी set किया हो, तो आप बताने कि आपको एक ऐसा लाग notification light, यह सभी phone में work करेगा, जो भी AMOLED डिस्प्ले है, नौच अले डिस्प्ले है, जी में notification light नहीं है, उहाँ पर work करेगा असानी से, तो आप बताने कि आपको एकसा लागा, तो लाइक करना, share कर देना, और subscribe कर देना, ताकि उन तो तब तक के लिए, श्टेटी वहिए, तब तक के लिए, जाहिन बंदे मातिरावदी